Hello everyone, welcome to competitive exams, tech prep, मेरा नाम कुछ पांजलिया और आज की इस वीडियो के अंदर हम डिसकस करने जा रहे हैं Software Design Approaches Software Design Approaches के अंदर basically हम डिसकस करेंगे Function Oriented Design तो आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो है Function Oriented Design तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी हम बात करेंगे Software Engineering subject के अंदर सब बहुत important वीडियो है आपके exam point of view से अभी तक आप में चानल पर जुड़े नहीं है से जुड़ जाएए कर दीजे चानल को सब्सक्राइब और बल बटन को प्रेस कर दीजे जिससे आने वाली वीडियो की notification आपके मिलती रहें और ऐसी उसी वीडियो आप देख पाएं आप मुझे टेलिग्राम पर फॉलो कर सकते हैं जहां पर में notes प्रवाइड करती हूं वहां से चेक करके आप Link description box में दिया हुआ है वहां से चेक करके join कर सकते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपने टॉपिक क function oriented design and object oriented design जिसमें particularly इस वीडियो के अंदर हम दिस्कस करेंगे function oriented design को ठीक है तो चलिए दिस्कस करते हैं function oriented design का क्या मतलब है function oriented design एक method है जो की software को design करने के लिए use किया चाता है ठीक है तो function oriented design आपको नाम से लग रहा होगा कि function oriented है यानि यहां पर हम functions की बात करे वाले हैं यानि software की designing part में जहां पर हम software की designing कर रहे हैं उसमें हम जो approach लगा रहे हैं उसमें हम functions का use करेंगे basically तो function oriented design एक ऐसा method है software designing का जहां पर हम models को decompose करेंगे set of interactive modules में यानि जो हमारा function software का model होगा ठीक है software के model को हम decompose कर देंगे छोटे-छोटे modules में और हर एक जो module होगा वो उसमें आपका clearly function को define किया जाएगा यानि आप माल लिजे कि यह आपका पूरा software का design माल लिजे है या software का model है इसको हमने छोटे-छोटे क्या क्या दिया हमने छोटे-छोटे modules में define कर दिया sorry decompose कर दिया और इन modules के अंदर हमने functions को बना दिया यानि हर एक modules के अंदर अपना function define किया गया है ठीक है तो function oriented design के लिए जो design है उसको हम graphically या फिर mathematically represent करेंगे ठीक है इतनी बात clear है आपको तो चलिए आगे बढ़ते हैं तो इसमें आपका सबसे पहले functions में आप किस तरह से function oriented design के अंदर हमने समझा कि इसको हम कैसे represent करेंगे graphically या फिर mathematically तो graphically मतलब graph के form में या फिर mathematically यानि equations के form में हम इसको देखेंगे तो सबसे पहले हम बात करते है graphically कैसे represent करेंगे तो इसके लिए सबसे पहले use किया जाता है dfd का dfd का full form क्या होता है data flow design ठीक है data flow design जो है वो concerned होता है with designing of a series of functional transformation ठीक है यानि यह क्या करेगा dfd क्या करेगा input को output में convert करेगा functional transformation का use करके ठीक है functional transformation का use किया जाएगा dfd के अंदर और इससे हम system के जो भी inputs हैं उसको required output में convert कर देंगे और यह जो आपके diagram होते हैं यह बताते क्या है जो dfd होता है वो basically diagram के form में होता है ठीक है अभी हम discuss करेंगे कौन-कौन से diagram होते हैं इसमें use किया जाते हैं तो जो diagram होता है dfd के अंदर वो क्या बताता है how data flows through a system यानि जो हमारा software बनाया जा रहा है जो model बनाया जा रहा है उसके अंदर data कैसे flow करेगा ठीक है output कैसे आएग ठीक है माली जे कुछ input आपने software के दर दिया और उसके corresponding जो output आएगा उसको बताएगा कि आपका data माली जे ये model है इसके अंदर आपने क्या input दिया और उस input के through आपका output क्या आया इसके flow को इसमें जो data flow होगा input से output तक उसके flow को बताएगा ये diagram जो आपका dfd होगा ठीक है तो इसमें आपका series of functional transformation का use किया जाएगा जिसके through आप क्या करेंगे data को input करेंगे functional transformation होगा उसका और फिर output आएगा इसमें कौन-कौन से आपका use किया जाता है कौन-कौन सा diagram यानि यह आपका dfd जो है वो आपका diagram के form में होता है यहाँ पे आप क्या करते हैं basically आप देख सकते हैं आपने flow chart पढ़ा होगा उसमें हम symbols का use करते हैं इसी तरह dfd के अंदर भी हम symbols का use करते हैं जिससे हम data के flow को दिखाते हैं ठीक है तो सबसे पहले हम यूज किएंगे random parallelogram sorry rounded parallelogram तो जो आपका rounded parallelogram होगा इस तरह से ठीक है rounded parallelogram होगा वो आपका क्या बताएगा कि आपका function that rework output to input to output ठीक है rounded parallelogram क्या करेगा उस function को represent करेगा जो हमारे input को output में convert करेगा ठीक है फिर आता है बात है rectangle की तो rectangle क्या करेगा information को represent करेगा circle use किया जाता है circle क्या करेगा तो circle use किया जाएगा to represent user interaction with the system यानि system से कैसे user interact कर रहा है इसको दिखाने के लिए हम circle का use करेगे फिर हम use करेंगे arrow का जिससे हम information की direction को बताएंगे कि information किस direction में flow हो रहा है इसके लिए हम arrow का use करेंगे फिर हम दो keywords का भी use करते है and and or and and or जो use किया जाता है यह आपका keywords जो है वो mathematician use करते है basically ठीक है तो the keyword and and or have their usual that means in mathematician ठीक है तो and and or भी use किया जाता है तो dfd के अंदर basically जो use किया जाता है वो rounded parallelogram ठीक है आप बना लिजेगा राउंडिट parallelogram होगा फिर आपका rectangle use किया जाएगा और यह आपका circle use किया जाएगा और आपका एक arrow बताया जाएगा कि information कहां से कहां तक send हो रही है input से output तर ठीक है तो यह आपका use किया जाएगा तो function oriented design के अंदर सबसे पहले तो dfd यूज किया जाएगा दूसरी चीज़ यूज कि जाएगी data dictionary data dictionary क्या होता है data dictionary जो है वो simply repository होते है जैसे आपका data को store करना है आपको basically ठीक है तो जो भी input कर रहे हैं आप software के अंदर उसमें information जो भी आप input कर रहे हैं उसको store करना होगा कहीने कहीं आपको तो data dictionary जो है वो आपका एक as a repository काम करता है इसमें हम information को store करते हैं जितना भी आपका data items related आपका जो भी चीज़ें है ठीक है dft के अंदर जो भी आपने define किया है dft में क्या बता रहे है data किस तरह से flow कर रहा है system के अंदर और जो भी dft के अंदर आपने define किया है जितने भी डेटा आइटम को उसको store करने के लिए हम data dictionary का use करेंगे ठीक है अब the requirement stage जो आब हम requirement को देखेंगे तब आपका data dictionary जो है वो data items को contain करेगा जैसे माल लिजे आप कोई software बना रहे हैं तो software बनाने में आपको क्या-क्या requirement है किस-किस data की जरुरत है कि कौन-कौन से data item को जरूरी है तो requirement stage पे जब आप the software related requirement ले रहे हैं तो data dictionary में हम उन data को हम क्या करेंगे store करेंगे ठीक है तो data dictionary जो है उसमें आप item का नाम भी लिख सकते हैं ठीक है आप item का नाम store करेंगे या फिर आपका कोई भी items related description है या जो item बना रहे हैं उससे related information या उससे related जो भी data items हैं उन सारे चीजों को आप data dictionary में store करेंगे तो data dictionary storage की तरह यूज किया जाएगा जिसमें हम software related जो भी data items यूज किये कर रहे हैं उसको store हम करेंगे ठीक है next आता है आपका function oriented design के अंदर decision tree and decision table decision tree जो है वो provide करता है visual representation of processing logic involved in higher cognitive activity यानि जो decision tree है यह क्या बताता है कि जो भी आप software के अंदर logic को process कर रहे हैं उसका visual representation बताता है आपका decision tree ठीक है decision tree के थूँआ बताएंगे कि क्या logic आपने software के अंदर लगाया है उसकी processing data की processing कि logic पे हो रही है इसको आपका decision tree बताएंगा ठीक है parameters of a choice tree represent conditions तो आपका जो भी tree के अंदर parameters use किया जाएंगे वो क्या बताएंगा आपका conditions को बताएंगा ठीक है leaf node होंगे tree है तो leaf node होगा leaf node क्या करेगा reflect the action to be taken and response to the conditions test result यानि आपका जो leaf होगा वो क्या बताएंगा जो भी आपकी condition test का result आयागा उसको वो बताएंगा ठीक है तो इस तरह से हम इसमें हम जो आपका software design approach में basically function oriented design है function oriented design के अंदर हम या तो software के model को graphically represent करते हैं इसके लिए हम dfd का use करेंगे dfd क्या बताएगा कि data किस तरह से flow हो रहा है input से output तक ठीक है उसके बाद हम use करेंगे data dictionary का data dictionary क्या करेगा data items को store करेगा ठीक है decision tree क्या बताएगा क्या logic हमने उस software के अंदर लगाया है जिससे input process होके output तक आ रहा है तो यह हम function oriented design के अंदर बढ़ते हैं ठीक है I hope आपको समझ में आ गया होगा पंसेप्ट आपका clear हुआ होगा अगर वीडियो पसंद आई है तो like कर दिजेगा अपने friends के शेयर करेगा चैनल पर जूड़े नहीं है तो जूड़ जाएगा thank you for watching